देश के स्टील मैन कहे जाने वाले जमशेट जे इराणी ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया है उन्होंने सोमवा राद जमशेट पूर में अंतिम सांसली वो 86 साल के थे ये जानकारी टाटा स्टील की ओर से दी गई टाटा स्टील की ओर से जारी बयान में बताया गया कि स्टील मैन आफ इंडिया अब नहीं रहे पद्म विभूशन डॉक्टर जमशेट जे इराणी के निधन की जानकारी देती हुई टाटा ग्रूप बेहत दुखी है उन्होंने 31 अक्टूबर को राद 10 बजे जमशेट पूर में अंतिम सांस ली इराणी जून 2011 में टाटा स्टील के बोर्ट से सेवा निर्वित हुए थे जी जी इराणी और खुशीर इराणी के खर में 2 जून 1936 के दिन जन्म लेने वाले जमशेट ने 1956 में नागपूर के साइंस कॉलेज से B.S.C. की थी वही उन्होंने नागपूर विशुविदाले में 1958 में M.S.C. पूरी की इसके बाद जी इन डाटा स्कॉलर के रूप में ब्रिटिंग की इन्वस्ट्री और शेफिल्ड गए और 1960 में मास्टर्स कंप्लेट की इसके अलावा 1963 में उनकी PhD हुई जमशेद इरानी ने अपने प्रोफेशनल केरियर की शुरुवाद ब्रिटिश आइरन एंड स्टील रिसर्च एसोशियेशन के साथ 1963 में की थी लेकिन उनका सबना हमेशा देश की तरक्की में योगदा देने का रहा वो 1968 में भारत लोटे और टाटा आइरन एंड स्टील कंपनी की स्थापना की जिसे आज टाटा स्टील के नाम से जाना जाता है